Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है UPSC के लिए प्रीलिम्स और मेंस के बेसिस पे उसको करते हैं। उसके साथ साथ डेली करंट बेस्ड एक आंसर राइटिंग भी करते हैं, उसका एनालिसिस आपको डेली के बेसिस पे इसी चैनल पे मिल जाएगा शाम को। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले हम आपको दिखा देते हैं कि कौन-कौन से आज के न्यूज़ आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नाउ सबसे पहले अगर UPSC प्रीलिम्स 2021 आने वाला है तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2019 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसने पेश की थी, बैकग्राउंड क्या था, ये जानेंगे। डैम से रिलेटेड एक टर्म आया है रूल कर्व, आपसे पूछा जाता है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है रूल कर्व क्या है। ओके, उसके बाद वक्फ बोर्ड क्या है, वक्फ क्या होता है, इसके बारे में एक न्यूज़ में मेंशन है तो इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद I R E N A ये क्या है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप में pr publication लिखना है और इस ग्रुप से, फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ इस फ्री ग्रुप में डेली के बेसिस पे एक मेंस का क्वेश्चन तो आपको मिलता है, ये देखिए सिक्सटीन मार्च का, फिफ्टीन मार्च का, यानी कि मेंस की आपकी तैयारी पूरी हो जाती है एक एक क्वेश्चन, और एनालिसिस भी हम देते हैं तो आपको समझ में आ जाता है कि किस तरह से आंसर राइटिंग डेली के बेसिस पे करनी है। उसके साथ साथ आप pr publication के पेड प्लान्स भी ले सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो पेड प्लान है, ईयरली प्लान जो सभी बच्चे जो लेते हैं वो है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। डेट वाइज हिंदू नोट्स आपको मिलते हैं पूरे एक साल तक। आंसर राइटिंग है, N C E R T six twelfth notes हैं, फोन गाइडेंस आप ले सकते हैं, 2022 तक आपको ये सब अवेल कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा कोर्स है UPSC CSAT का कोर्स, ये एक वीडियो कोर्स है, 20 से ज़्यादा वीडियोज़ आपको मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सॉल्यूशंस विद आंसर पीडीएफ भी मिलेगी, राइट। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहले सेंटर ने यह बोला है कि अगर हम फॉरेन कंट्री को वैक्सीन देंगे तो वो इंडियंस के एक्सपेंसेस में नहीं इंक्लूड होगी। As per world health organisation के रूल्स और जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है उसके बेसिस पर हम फॉरेन कंट्रीज़ को वैक्सीन देंगे। ऐसा किसने कहा? यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन ने राज्यसभा में ट्यूसडे को बोला कि कोविड nineteen vaccine were not being sent to foreign country at the expenses of Indian citizen. क्योंकि सिंपल सी बात है, हम टैक्स देते हैं तो सरकार टैक्स का ही पैसा तो यूज़ कर रही है। एट द एंड अगर आप किसी फॉरेन कंट्रीज़ को भारत सरकार फ्री में वैक्सीन देती है तो वो आपके पैसे से दी जा रही है, ठीक है। पर अब हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो फ्रेमवर्क, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है कि प्रॉपर जो भी चीज़ फॉलो की जाती है कि अगर एक देश किसी देश, दूसरे देश को वैक्सीन दे रहा है तो उसमें कितना एक्सपेंसेस फॉरेन कंट्री कंट्रीब्यूट करेगी, उसके बेसिस पर अब हम चलेंगे, राइट। दूसरा, आपकी अवेयरनेस के लिए अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल भी में भी अगर वैक्सीन लगवाने जाते हैं तो आपसे ढाई सौ रुपये से ज़्यादा वो नहीं ले सकते, ये चीज़ आप लोग याद रखना, ठीक है। दूसरा, अभी तक ऑल ओवर इंडिया की पॉपुलेशन 0.35% ही वैक्सीनेशन हो चुकी है, इवन फिर भी हम अपने फॉरेन कंट्रीज़ को भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, राइट।
सेकंड क्वेश्चन कल भी हमने पढ़ा था, इसमें एक एडिटोरियल भी पब्लिश हुआ है कि हमने बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूट देखे, आईआईएम हो गया, ओल्डर आईआईएम में देखने को मिलता है कि जो फैकल्टी हैं शेड्यूल कास्ट की, ओबीसी की, वो बहुत ज़्यादा कम है, बट नए जो आईआईएम बने हैं उस पर शेड्यूल कास्ट ओबीसी की फैकल्टी बहुत अच्छी है। नाउ दूसरा ये बोलता है कि some of the newer Indian Institute of Management have made some of the progress in hiring faculty members. ठीक है, अब ये कल का ही डाटा है कि यार शेड्यूल कास्ट, देखिए प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन में तो फैकल्टी है आपकी, फिर उसको इनकरेज नहीं किया जाता कि हायर एलीट इंस्टीट्यूशन में उतनी ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं होते हैं कि आप आईआईएम में आ सकें। एक एडिटोरियल भी पब्लिश हुआ है, तो इसके इंसाइट को और ज़्यादा जानेंगे एडिटोरियल में, राइट। उससे पहले एक रिपोर्ट आती है आई क्यू एयर की। अब ये, ये याद रखना टर्म आई क्यू एयर, ये एक Swiss air quality technology company है जो चेक करती है कि यार कितना कंसंट्रेशन है, और ये रिपोर्ट बताती है कि अभी भी पूरे वर्ल्ड में Delhi remain the most polluted capital. अब मैं सिर्फ भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ कि दिल्ली सबसे टॉप में है। इससे वर्स्ट बात क्या हो सकती है। हालांकि टॉप में तो है, बट अगर बात करें हम 2019 के कंपेयर में 2020 में PM 2.5 particulate matter जो लेवल है, कंसंट्रेशन है, वो कम हुआ है। ठीक है, ये एक अच्छी बात है। और आई क्यू एयर स्विस ने ये पूरा निकाला है। आई क्यू एयर के बारे में अभी थोड़ा सा एक और टर्म है, जैसा मैंने बोला कि मैं सिर्फ आज का ही न्यूज़ का कवर नहीं करता हूँ। जनरली आई क्यू एयर अगर आज आया है तो क्या आई क्यू एयर इससे पहले करंट में कभी आया होगा, तो पूरा एक साल डेढ़ साल का मैं करंट अफेयर निकालता हूँ, उसको एनालाइज करके आप लोगों को बताता हूँ। ठीक, <coughs> ओके सॉरी। तो आई क्यू एयर क्या करती है, एयर बॉर्न पॉल्यूटेंट्स है, डेवलपिंग एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग है, इन सबको चेक करती है। दिल्ली का पीएम 2.5 कंसंट्रेशन जो लेवल है वो भी कम हुआ है, राइट। अभी के बेसिस पर जो 2020 की रिपोर्ट है उसके बेसिस पर जो एवरेज पॉल्यूशन लेवल, देखिए अभी दिल्ली में कितना चल रहा है, 84.1 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब 2020 में, पर एवरेज कितना होना चाहिए, एक हेल्दी 51 होना चाहिए, पर हम उससे बहुत ज़्यादा है। ठीक है, 2020 की रिपोर्ट अभी आई है तो भारत, अगर कोई बोलेगा कितना रैंक है भारत की, ठीक है, टोटल 106 देशों का इवेल्युएट किया गया, भारत की रैंक है तीसरी। आप कहोगे पहली और दूसरी किसकी है फिर? पहली और दूसरी भी हमारे पड़ोसी पड़ोसी देश हैं, एक है बांग्लादेश, दूसरा है पाकिस्तान, राइट। अब इसके चलते हुए आई क्यू एयर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। न्यूज़ में क्या है, देखिए वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2019 प्रीलिम्स और मेंस के लिए ये पूछा जा सकता है। ये अभी न्यूज़ है फरवरी 2020 की, यानी कि डेढ़ साल का हम पूरा एक दो साल का करंट अफेयर लेके चल रहे हैं। फरवरी 2020 की ये न्यूज़ है। अब वर्ल्ड एयर क्वालिटी 2020 अभी नहीं आई है, इसलिए मैं 2019 आपको करवा रहा हूँ। ये पॉल्यूशन ट्रैकर है, किसने किया देखो, रिलीज किया आई क्यू एयर ने, आया ना आई क्यू एयर और ग्रीन पीस ने, राइट। और ये ranking based on comparison of PM 2.5 levels, Bangladesh emerge the most polluted country, जैसे आज भी है और उसमें भी थी।
बैकग्राउंड, बैकग्राउंड क्या है? PM 2.5 includes pollutant such as sulphate, nitrates, black carbon exposure, ठीक है। तब भी बांग्लादेश थी, अगर जो अभी हमने देखा सिर्फ जो आई क्यू एयर ने रिलीज की है, ये तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2019 है, ये आई क्यू एयर और ग्रीन पीस दोनों करता है। अभी जो सिर्फ आई क्यू एयर ने किया है उसमें तीसरा रैंक है भारत का, ठीक है। बैकग्राउंड ये है, PM 2.5 include pollutant such as sulphate, nitrate, black carbon. PM 2.5 अगर कोई बोलता ना कि पर्टिकुलेट मैटर है 2.5, तो इसका मतलब कौन-कौन से पॉल्यूटेंट होंगे? सल्फेट होगा, नाइट्रेट्स होंगे और ब्लैक कार्बन होंगे, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। भारत की performance 21 of the world 30 cities with the worst air pollution are in India, 30 में से 21 सिटीज़ भारत में ही हैं, ठीक है। तो 2019 का है। Ghaziabad are close to New Delhi, northern Uttar Pradesh state is ranked as the world most polluted city, ठीक है। National air pollution India decrease by 20%, ये एक अच्छी बात है। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अभी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स एक, अ, बिल लाने की बात कर रही है, नेशनल कैपिटल टेरिटरी एक्ट, जो कि रिवाइव कर सकता है। इसमें जो नए बिल है national capital territory of Delhi amendment bill 2021, इसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर को बहुत ज़्यादा पावर दे दिया जा रहा है। अब जब भी सरकार की बात की जाएगी तो उसका मतलब होगा लेफ्टिनेंट गवर्नर, ठीक है। Assembly shall not make any rule to enable itself और its committee to consider the matter of day to day administration. अगर कैपिटल में चलाना है तो वो उसके जो लॉज हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर ही बनाएंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कल भी हमने देखा। दूसरा, जिसमें असेंबली, ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं जिसमें legislative assembly except public order, land और पुलिस, उसके अलावा कोई भी अगर किसी भी सब्जेक्ट में अगर लेजिस्लेटिव असेंबली या के अरविंद केजरीवाल की सरकार कानून बना रही है तो उसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर भी कानून बना सकते हैं। तो ये हालांकि जब पास हो जाएगा ये एक्ट तब हम देखेंगे, बट अभी हम डायरेक्टली ये कह सकते हैं कि, आ, जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका थोड़ा सा महत्व अब कम हो जाएगा। नाउ अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल्स की जो पब्लिश हुए हैं। सबसे पहला एडिटोरियल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेसिस पे। बहुत बार आपने ये देखा होगा कि मशीन ह्यूमन से बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो चुकी हैं, ठीक है। अब उनको रोका कैसे जाएगा? इस पूरी वीडियो में बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो हॉलीवुड मूवीज़ देखते होंगे और आपने इससे पहले भी देखा होगा कि कभी-कभी क्या होता है जो मशीन्स होती हैं वो कंट्रोल कर लेती हैं। जैसे, अ, रोबोट मूवी थी ना, अ, रजनीकांत की, उसमें, अ, जो रोबोट्स वो कंट्रोल करने लग जाते हैं चीज़ों को। तो बात यहाँ पर यही आती है कि एक राइटर थे कार्पल कैपेक, उन्होंने सबसे पहले मेंशन किया था रोबोट के बारे में 1920 में कि इंटेलिजेंट मशीन होंगी। बट क्या होगा जब पुलिसिंग का काम रोबोट करेगी, चिल्ड्रंस एल्डरली का काम रोबोट्स कर रहे हैं, और क्या होगा जब रोबोट्स इंटेलिजेंट हो जाते हैं हमसे भी ज़्यादा, राइट। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का एक पहिया है जो ऑलरेडी चल रहा है, इस पे के बेसिस पर काम कर रहे हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा कुछ नेगेटिव चीज़ें और कुछ पॉजिटिव चीज़ें।
आपको एआई का थोड़ा सा महत्व बता दूं और एआई के बारे में थोड़ा सा बता दूं। जब आप शॉपिंग करते हैं तो आपकी फेवरेट जो है चीज़ें देखने को मिलती हैं, उसे जीपीएस मैपिंग टेक्नोलॉजी कहते हैं और एआई उसमें यूज़ होता है। कभी आप कुछ लिखना चाहते हैं, आगे का जो टेक्स्ट है पहले से ही एज्यूम कर लेता है, प्री टेक्स्ट जो प्रिडिक्टिव टेक्स्ट होते हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं, वो भी एआई होता है। तो हम जितना ज़्यादा डाटा जनरेट करेंगे उतना स्मार्टर कोई मशीन हो जाएगी। बिग डाटा है, एल्गोरिथम है, ठीक है। एआई क्या कर सकती है, इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाएगी एआई की हंगर को इरेडिकेट कर देगी, पूरी तरह ख़त्म कर देगी, गरीबी ख़त्म कर देगी, भुखमरी ख़त्म कर देगी, डिजीज़ ख़त्म कर देगी। ऐसे अनइमेजिनेबल पाथवेज, ऐसे अनइमेजिनेबल वो सॉल्यूशन निकालेगी क्लाइमेट चेंज के लिए कि आप सोच भी नहीं सकता, ह्यूमन सोच भी नहीं सकता, ऐसे ऐसे क्या कर सकती है, सॉल्यूशन निकाल सकती है। Now AI has help increase crop yield. AI ने क्या क्या काम किया है, क्रॉप यील्ड है, बिजनेस प्रोडक्टिविटी बढ़ाई है, ठीक है, कैंसर डिडक्शन किया है और पंद्रह ट्रिलियन तक का वर्ल्ड इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेगी दो हज़ार तीस तक। गूगल ने तो आइडेंटिफाई भी किए हैं छब्बीस सौ यूजेस एआई किसके कैसे यूज़ कर सकते हैं। अभी एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था नेचर में जिसमें ये बोला गया था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 79% एआई जो है फुलफिल कर सकती है, बट ये भी लिखा गया था कि 35% सस्टेनेबल डेवलपमेंट के टारगेट में हिंडर भी ला सकती है एआई। तो जितना अच्छी बात है एआई का उतना ही जो पॉजिटिव है उतना ही नेगेटिव चीज़ें भी हैं, ठीक है। हमें मैसिव कंप्यूटेशन कैपेसिटी चाहिए होगी, डाटा सेंटर चाहिए होंगे, ठीक है, कार्बन फुटप्रिंट चाहिए होगा। हम एआई की जैसे कैशियर जो एआई हम अगर रखते हैं, जैसे कियोस्क बोलते हैं, कियोस्क क्या होता है, एक ऐसा छोटा सा पूरा ऐसा डब्बा रखा रहता है। कभी-कभी रूरल एरियाज़ में जब आप जाएंगे ना तो वहाँ पर कोई बैंक होते नहीं है, तो वहाँ पर कियोस्क लगा देते हैं। इस डब्बे से आप क्या कर सकते हैं, अपना बैंक अकाउंट भी खोल सकते हैं, पैसे भी जमा कर सकते हैं। तो उसी को कहते हैं, यहाँ पर भी एआई काम करता है। ओके, दूसरा चार टेक कंपनीज हैं, जैसे जो पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट गूगल की, अमेजॉन है, एप्पल है, फेसबुक है, पाँच ट्रिलियन से ज़्यादा इनकी इकोनॉमी है, ठीक है। दो हज़ार बीस तक world wide Covid nineteen pandemic में दो ट्रिलियन का इन्होंने अपनी वैल्यू एडिशन किया, ठीक है। जब पूरी देश पूरी तरह इकोनॉमी क्राइसिस में आया था, इन कंपनीज में दो ट्रिलियन का वैल्यू एडिशन किया। तो हम कह सकते हैं कि एआई इसके पास पोटेंशियल है कि बिलियंस ऑफ लाइफ को जो है इम्प्रूव कर सकता है। हालांकि एआई में डाटा प्राइवेसी के कंसर्न हैं, ठीक है, डाटा प्राइवेसी के कंसर्न है। दो हज़ार सोलह में बहुत ज़्यादा जो स्प्यूइंग रेसिस्ट कंटेंट इन्होंने स्प्रेड किया था एआई की हेल्प से, ठीक है। उसके बाद आप सबको पता होगा कैम्ब्रिज एनालिटिका में किस तरह से वोटिंग डिसीजन जो इन्फ्लुएंस किया गया, तो ये नेगेटिव चीज़ें भी हैं, ठीक है। अब हम ये बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि जो एआई है अनबाइज्ड है, सिविल इंक्लूसिव एज पॉसिबल, ठीक है, हम ट्रांसपेरेंट है वो कैसे पता करेंगे, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे माइंड में आती हैं। हालांकि अब यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने ये बोला है कि डिजिटल कॉपरेशन सब लोगों को करना चाहिए, trustworthy, human right based, safe, sustainable, promote peace, ये होना चाहिए। कभी एक ऐसा वक्त आ गया ना कि जब एआई बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो चुकी है ह्यूमन से, ऐसा 2050-2060 में देखने को मिलेगा, ठीक है। अब क्या होगा, एआई जो मशीन्स हैं वो अपनी कम्युनिटी बनाने लगेगी और हमसे भी ज़्यादा सोच रही है, सोचो कितना ज़्यादा वो होगा, और ह्यूमन खतरे में आ जाएगा। और एक टाइम ऐसा आएगा वो लोग हमको मारने की कोशिश करेंगे, ह्यूमन एक्सटिंक्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब मैं ये थोड़ा सा, ये आप मेंस आंसर राइटिंग में नहीं लिखोगे, बट थोड़ा सा मैं इनसाइट बता रहा हूँ आपको क्या हो सकता है। इसलिए ह्यूमन एक्सटिंक्ट ना हो जाए करके बहुत सारे साइंटिस्ट अभी क्या कर रहे हैं कि यार मार्स में, ठीक है, मार्स में और दूसरे प्लैनेट्स में स्पर्म और ओवा मिलियंस ऑफ उसमें स्टोर कर रहे हैं ताकि ह्यूमन स्पीसीज ख़त्म ना हो, ठीक है। तो दूसरा ये हो सकता है कि यार एआई का जो है सभी कंट्रीज़ को एक एग्रीमेंट बनाना चाहिए कि जनरली कभी और ज़्यादा स्मार्ट हो गई या एआई की कम्युनिटी बन गई तो एक साथ हम डिस्ट्रॉय कर सकें, इसका भी सॉल्यूशन लाना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर है। मेन्स आंसर राइटिंग में लिखने के लिए नहीं है, पर्टिकुलर इंसाइट क्या है वो मैंने आपको बता दिया। यहाँ सीबीआई से रिलेटेड है कि किस तरह से खुद यहाँ पर एजेंसी में हेड रहे आर के राघवन, सीबीआई के बारे में बताते हैं कि अब उतना ज़्यादा टूथलेस टाइगर की तरह काम करता है। नीरव मोदी माल्या केस उतना अच्छा काम नहीं कर पाए, एक्यूज है, फाइनेंशियल फ्रॉड देखने को मिलते हैं। तो अपनी इन्होंने गाथा लिखी है, तो इस पर ज़्यादा हम फोकस नहीं करेंगे। बट आपके लिए एक क्वेश्चन है, सीबीआई के डायरेक्टर कैसे अपॉइंट होते हैं और जो लोग हैं, मेंबर्स हैं, उनके बारे में लिखना है कि कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। अब ना जैसा मैंने बोला था कि ओबीसी एससी एसटी जो कैंडिडेट्स हैं फैकल्टी सेंट्रल इंस्टीट्यूट में बहुत कम है। कुछ न्यूमेरिकल इर्रेलेवेंट फैक्ट दिए हैं जो हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। डाटा कहता है कि आप एक दो लाइन कर सकते हैं, ठीक है, बहुत नंबर में फैक्ट आए तो तब उसको यूज़ नहीं करना। 62% अनफिल्ड वैकेंसी है शेड्यूल कास्ट की आईआईएम में, सोच सकते हो। 90% ओबीसी की, मतलब 90% तक ओबीसी की जो रिजर्व कैटेगरी होती है वो अनफिल्ड है, ठीक है, इग्नू, संस्कृत सेंट्रल यूनिवर्सिटी, इन सब में। तो इसका एक काम ये हो सकता है, सबसे पहले रिजर्वेशन आप हटा दो, जो क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उनको आप रखो। As per central education institution reservation teacher cadre act 2019 को हटा देना चाहिए, पहला सॉल्यूशन ये है। दूसरा ये है कि और to deserve lower faculty position after a year if suitable candidate from beneficiary community are not found. अगर ओबीसी से कोई फैकल्टी मिल नहीं पा रही है तो यार आप दूसरी कम्युनिटी से उसे ले सकते हैं। अब तो ये फेलियर ही है सेंट्रल हायर एजुकेशन का कि आप फैकल्टी रिजर्व नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, इनफ क्वालिफाइड कैंडिडेट नहीं है। तो सिंपल सी बात है यार, आपको प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन में आप ओबीसी एससी एसटी को पढ़ाते हो तो उसी हिसाब से हायर एजुकेशन के लिए भी तो उनको प्रमोट करो, ठीक है, क्योंकि हायर एजुकेशन जब वो लेंगे शिक्षा तभी तो वो फैकल्टी बन पाएंगे। तो ये सबसे बड़ा यहाँ पर मुद्दा है। उसके बाद हमें पब्लिक हेल्थ पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए, ऐसा ओपेट पेज कहता है। वर्ल्ड पेंडेमिक हमें देखने को मिला, हंड्रेड ऑफ ईयर्स देखने को मिले कि हेल्थ केयर और पब्लिक हेल्थ हेल्थ क्राइसिस देखने को मिला, जिसमें हेल्थ केयर जो पर्सनल हैं, आशा वर्कर्स, इन्होंने अच्छा काम किया। इसके नोट्स नहीं बनाने, ठीक है, इसको सिर्फ ये समझना है इसमें दो चीज़ें कि हेल्थ केयर क्या होता है और पब्लिक हेल्थ क्या होता है, दो अलग चीज़ें हैं, ठीक है। हेल्थ केयर में क्या होता है, जब एक केयर गिवर होगा और एक सिक पर्सन होगा, उनके बीच में जो ट्रांजेक्शन होता है उसे हेल्थ केयर कहते हैं। बट पब्लिक हेल्थ क्या होता है, जब क्लाइंट पूरी कम्युनिटी हो, ठीक है, पूरी कम्युनिटी में डिजीज़ बीमारी फैली हो तो उसे पब्लिक हेल्थ कहते हैं। तो हमें हेल्थ केयर से ज़्यादा पब्लिक हेल्थ पे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। हमें डाटा मॉनिटर करना पड़ेगा, हमें आ, हम कैसे पता लगाएंगे कि इतना ज़्यादा लोगों को डिजीज़ फैली है, तो डाटा कलेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एचआईवी कंट्रोल के लिए हमने डाटा कलेक्शन किया था, ठीक है, एड्स के लिए जो वो है, सार्स कोविड के लिए भी हमने डाटा कलेक्ट करना पड़ेगा, ऐसा बोला जा रहा है, और इसके लिए हमें पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इससे पहले भी जैसे एड्स को कम करने के लिए H I V AIDS epidemic that was continued by NACO, National AIDS Control Organisation, इसने पूरी तरह कर्व किया था, बट जब कोविड नाइन्टीन आया नाको से किसी ने डील नहीं की। There was no cross talk between the COVID nineteen programs and NACO, कोई क्रॉस टॉक नहीं हुई कि हमने एच आई वी को किस तरह से कंटेन किया, राइट। तो हमें पब्लिक हेल्थ में, पब्लिक हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की अभी ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है इंडिया और यूएस के बीच में कि भारत और यूएस के बीच में हम किन किन पॉइंट्स में जो है आ, जो है ट्रेड कर सकते हैं या किन किन पॉइंट में आगे बढ़ सकते हैं, दोनों देशों के बीच में किन किन पॉइंट में होगा। तो ऐसे आठ पॉइंट हैं, तो ज़्यादा हम उसमें करेंगे नहीं। 500 बिलियन तक पाँच साल में बायलैटरल ट्रेड भी बढ़ा है, कोलैबोरेटिव रिस्पॉन्स रहा है। पहला, India become the global hub of vaccine, तो इस पर इंडिया के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो रेजीम है उस पर भी चेंज आएंगे। यूएस में भी एग्जेम्पशन दे दे सकता है। पहले क्या होता था कि यूएस में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कंपनी है वो 10 साल का पेटेंट ले लेती थी कि 10 साल तक ऐसी दवाइयाँ कोई नहीं बनाएगा। बट इस बार जब कोविड नाइन्टीन की दवाइयाँ बनाई भारत ने, यूएस को भी दी, तो क्या पता आईपीआर, तो कंपनी कोई रिलैक्सेशन दे दे कि हाँ दो तीन साल तक के बाद पेटेंट बना सकते हो आप, उसी को जेनेरिक दवा कह सकते हैं। मैक्रो ट्रेड आर्किटेक्चर में हमें फोकस करना चाहिए, ठीक है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में सोचना चाहिए। प्रोफेशनल जो लेबर्स हैं, जो इमिग्रेंट होते हैं ना, जो यूएस कभी-कभी वीज़ा नहीं देता है, उस पर भी अच्छे हम काम कर सकते हैं भारत और इंडिया। डिफेंस इंडस्ट्री में अच्छा काम कर सकते हैं, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज में अच्छा काम कर सकते हैं, ठीक है। Clean energy, climate change, high priorities of US administration पर काम कर सकते हैं। डिजिटल इकोनॉमी भी हम काम कर सकते हैं, जिसमें रोबोटिक्स आता है, स्पेस आता है। उसके साथ साथ दूसरी अपॉर्चुनिटी भी, जैसे एजुकेशन, शिक्षा है, इनोवेशन, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इसमें काम कर सकते थे। तो ये ओपेट पेज को ये संभाले रखना। इंडिया और यूएस के बीच में कभी आ गया इंटरनेशनल रिलेशन में, तो किन किन चीज़ों में हम एक दूसरे के साथ मिल के काम कर सकते हैं, वो ये एक साथ हमने देख लिया। Come out with rule curve for Mullaperiyar. अब ये डैम है 123 साल पुराना है, अभी इसको बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है, रिकंस्ट्रक्ट की, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला। रूल कर्व एक in a dam decide that fluctuation storage levels in reservoir, कि कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ पर है वो डिसाइड करता है एक rule curve, right. So the gate opening schedule of dam is based on the rule curve. Rule curve जैसा होगा कि तभी हम गेट ओपन करेंगे। रूल कर्व और कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है कि डैम में कुछ बनाया जाता है। रूल कर्व का मतलब ये है कि कितना वाटर स्टोरेज है, कहाँ पर वार्निंग दे दी जाएगी कि इसके ऊपर नहीं आना चाहिए, तो उसी को रूल कर्व कहते हैं। और रूल कर्व के बेसिस पर ही उस डैम के गेट, गेट जो है वो खोले जाते हैं, ठीक है। हालांकि अभी यहाँ पर इस डैम में दो सरकारें इन्वॉल्व हैं, एक तमिलनाडु, केरला, दोनों ही एक दूसरे को ब्लेम करती रहती हैं, राइट। तो रूल कर्व क्या है, कभी आ जाए टॉपिक तो प्रीलिम्स में ये रिजर्वायर के लिए यूज़ होता है। Now rule curve, rule curve divides the storage volume of reservoir in zones. मैंने जैसा बोला रूल कर्व का मतलब ये होता है कि कहाँ तक पानी होगा उसको डिवाइड करेगा। Where different strategy for demand supply will be applied, the limit of each zone may be vary seasonally और remain constant during the whole year. Simple सी बात है, कितना पानी ऊपर चढ़ा कितना पानी नीचे चढ़ा उसी को रूल कर्व कहते हैं और उसी के बेसिस पर किसी डैम के गेट भी खोले जाते हैं, राइट। नाउ कर्नाटका में वक्फ बोर्ड में रेस्ट्रिक्ट किया स्पीकर का यूज़ कि हम लाउड स्पीकर यूज़ नहीं करेंगे बिटवीन 10 पी एम टू 6 ए एम, ठीक है, रात को और सुबह के 6 बजे तक, ठीक है। स्पीकर यूज़ नहीं करेंगे तो ये हमारे काम का नहीं है। बट वक्फ क्या होता है ये तो आपको समझना पड़ेगा। UPSC general studies paper 2, quasi judicial body, statutory regulatory body में ये पूछा जा सकता है। अब आप सबको पता है गुरुद्वारा में जो सिख होते हैं अपनी ज़मीन दे देते हैं, बड़ी बड़ी ज़मीनें देते हैं, वैसे ही मुस्लिम में भी होता है कि property given in the name of God for religious और चैरिटेबल पर्पज, जो आप ज़मीन देते हो भगवान के नाम पर, इन लीगल टर्म्स में permanent dedication by a person professional Islam, professing Islam of any movable और इमूवेबल प्रॉपर्टी, चाहे मूवेबल हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, ठीक है, चाहे पैसा भी आप दे सकते हो, recognised by the Muslim law as religious और चैरिटेबल, तो उसी को वक्फ कहते हैं। यानी कि आप कोई पैसा दे रहे हो रिलीजियस अल्लाह के नाम पे तो उसे वक्फ बोला जाएगा। वक्फ क्रिएट कौन करता है या वक्फ क्रिएट कैसे होता है? बहुत सिंपल है। एक waqf can be formed through a deed instrument और property can be deemed waqf अगर उसका यूज़ किया जाए रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पज़ के लिए, ठीक है। और कभी-कभी, अ, जो होता है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को फाइनेंस करने के लिए भी होता है, ग्रेवयार्ड है, मॉस्क है, शेल्टर होम्स बनाने के लिए भी यूज़ होता है, ठीक है।
दूसरा, एक person creating the Waqf can not take back the property. अगर किसी ने वक्फ दे दिया तो वो अपनी प्रॉपर्टी को वापस नहीं ले सकता, ठीक है। क्या कोई नॉन मुस्लिम, एक सबके मन में सवाल होगा, अगर कोई हिंदू है तो क्या वो वक्फ दे सकता है? यस, बट उससे पहले उसको एक प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। नॉन मुस्लिम भी वक्फ क्रिएट कर सकते हैं, बट इंडिविजुअल को प्रोफेस करना पड़ेगा इस्लाम को। And the objective of creating Waqf has to be Islamic, और जो उसके पीछे उद्देश्य है उसका इस्लामिक ही होना चाहिए, तभी एक नॉन मुस्लिम वक्फ क्रिएट कर सकता है। वक्फ इतना ज़्यादा हो जाता है, सोचो हर एक नॉन मुस्लिम है या मुस्लिम है वक्फ देते रहते हैं, ठीक है, अपनी प्रॉपर्टी देते रहते हैं, तो सोचो कितना ज़्यादा करप्शन भी हो सकता है। तो इसलिए सरकार को ज़रूरत पड़ी कि हम इसके लिए एक एक्ट ही बनाएं। तो governed by the Waqf act 1955, 1995, यानी कि एक स्टैच्यूटरी बॉडी हो गई। तो अब इसको एक क्या होगा, वक्फ का लीडर घोषित किया जाएगा, लोकल इन्वेस्टिगेशन समोन विटनेस कर सकता है पब्लिक डॉक्यूमेंट को। वक्फ मैनेज करता है मुतावली, जो सुपरवाइजर की तरह काम करते हैं। Similar to trust establish under the Indian Trust Act 1882 में जैसे होता है वैसे वक्फ बोर्ड भी होता है, ठीक है। वक्फ बोर्ड क्या है, एक जुरिस्टिक पर्सन होता है जो प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकता है, ट्रांसफ़र भी कर सकता है, उसके पास इतनी पावर रहती है। एक लीगल एंटाइटी है। कंपोजिशन में वक्फ बोर्ड एक चेयरपर्सन होगा, दो नॉमिनीज होंगी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, मतलब राज्य, जिस राज्य में वक्फ बोर्ड है उसके स्टेट नॉमिनी भी होते हैं, मुस्लिम लेजिस्लेटर होंगे, पार्लियामेंट्रीज होंगे। पावर एंड फंक्शन वही है कि प्रॉपर्टी ले सकता है, दे सकते हैं, ठीक है। ये पूरा वक्फ बोर्ड मैंने आपको बता दिया। Now census interim data by 2024, अभी एनपीआर का डाटा लिया जा रहा है। एनपीआर का डाटा 2015 में भी रेगुलेट किया जा रहा था 119 करोड़ लोगों का। अब सेंसस जो है धीरे धीरे, वैसे तो 2021 में होना था, पेंडेमिक की वजह से डिले हुआ, ठीक है, अब धीरे धीरे इस पर काम चल रहा है। उसके बाद राज्यसभा ने एक एमटीपी बिल पास किया है, medical termination pregnancy amendment bill 2020, जिसमें अबॉर्शन कराने का टाइम पीरियड बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। अपोजिशन एमपी क्या है, इस बिल को लेकर अपोजिशन एमपी ये कहते हैं कि बिल अभी भी महिलाओं को फ्रीडम नहीं दे रहा है कि कब अबॉर्शन करवाना चाहिए। प्रेजेंटली अभी क्या है, जो अभी तक एक्ट है उसमें क्या है कि अगर बारह वीक के अंदर अगर आप अबॉर्शन कराते हैं तो आपको एक डॉक्टर की परमिशन लेनी पड़ेगी, 20 वीक्स का टाइम हो जाता है तो दो डॉक्टर की परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। बट अभी यहाँ पर क्या जा रहा है, जो बिल में ये बोला जा रहा है कि अबॉर्शन की डेट 20 से 24 वीक कर सकते हैं और उसमें फिर भी दो डॉक्टर की परमिशन लेनी ही पड़ेगी। 24 वीक के बाद प्रेगनेंसी टर्मिनेट करनी है। फीटल अगर एबनॉर्मलिटीज़ हो, अगर ऐसा लगे कि जो आने वाला जो फीटस, फीटस है, आ, कुछ, कुछ ना कुछ उसको एबनॉर्मलिटीज़ हैं, ठीक है, चाहे वो फिजिकल हो या मेंटल हो, तो उसमें टर्मिनेट किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखते हैं कि आगे बिल ये एक्ट बन पाता है या नहीं।
अब यहाँ पर नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस आया, यहाँ पर एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज को बहुत ज़्यादा लोग शिफ्ट भी करने लगे। तो एक यहाँ पर एक डाटा है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। कोई बोलेगा world energy transition outlook report कौन लाता है, तो वो I R E N A लाता है, ठीक है। ये थोड़ा सा याद रख लेना प्रीलिम्स के लिए। मैं कहूँगा जो प्रीलिम्स की बॉडी बनाई है उसको साइड में रख लो, क्योंकि एक स्टेटमेंट में आपका आंसर सही हो सकता है, ठीक है। तो रिन्यूएबल एनर्जी होगी तो सिंपल सी बात है टेम्परेचर कम होगा, और टेम्परेचर कम होगा तो 2050 तक टोटल इलेक्ट्रिसिटी भी यूज़ की जाएगी। पर इस पूरे न्यूज़ से हमें क्या करना है, ये I R E N A पढ़ना है। Now I R E N A topic cover करता है कंजर्वेशन इन्वायरमेंट में टॉपिक है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कॉपरेशन एडवांस नॉलेज प्रमोट करता है रिन्यूएबल एनर्जी के यूज़ को, ठीक है। और 2009 में बना था, स्टैचू इंटर्ड लागू हुआ 8 जुलाई 2010 से। हेडक्वार्टर है अबू धाबी में और ऑफिशियल यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वर है, ठीक है। दूसरा उसके बाद सी आर पी एफ और नेशनल सिक्योरिटी कोस्ट गार्ड का जो है चीफ अपॉइंट किए गए। जैसे हमने कहा कि चीफ, एक बार एडिटोरियल हमने पढ़ा था कि यार चीफ जो होने चाहिए सभी के अवेलेबल होने चाहिए, जैसे सीबीआई में 2-3 सालों से नहीं है डायरेक्टर वगैरह वगैरह, ठीक है। ये पूछा जाता है, सीआईडी में नहीं है। Senior आईपीएस ऑफिसर कुलदीप सिंह को सीआरपीएफ का चीफ बना दिया गया और एमए गणपति उत्तराखंड के उनको नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का चीफ बना दिया गया। चीफ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस पर हमने आर्टिकल भी पढ़ा था। ड्यू प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया कोटा लॉ में। आप सबको पता है 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में जो सोशल और एजुकेशनल बैकवर्ड क्लासेस को मैंडेट करता है कि मराठा कोटा लॉ, ठीक है। तो ड्यू प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया, इसका मतलब है अब अगर भारत में कोई भी चीज़ करनी है तो आपको संविधान के हिसाब से करनी पड़ेगी और कोई कानून में जो लिखा है उसके हिसाब से करनी पड़ेगी। पर आर्टिकल 342 ए क्या कहता है, only the president in consultation with governor can specify जो सोशली और इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास है किसी राज्य में वो घोषित कर सकते हैं। बाकी अभी मराठा कोटा लॉ उसमें कब घोषित किया उन्होंने, प्रेसिडेंट ने घोषित नहीं किया, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि under article only the president, only president he appoint कर सकते हैं या घोषित कर सकते हैं कि ये कास्ट एस सी बी सी है ना। उसके बाद वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। यूएस और जापान अभी चाइना को बोल रहे हैं कि आप अपना डोमिनेंस जो नेचर है उसको कम कीजिए। यूनाइटेड किंगडम भी इंडो पैसिफिक रीजन में अभी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है कि हमें कोऑपरेट करना चाहिए, ठीक है। बाकी वही है जो आपके काम का नहीं है। बिजनेस न्यूज़ में भी उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप देख सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर बिजनेस की न्यूज़ पढ़ाओ, ठीक है। मैं ये कहता हूँ कि अगर UPSC से रिलेटेड नहीं है तो मैं नहीं पढ़ाऊँगा बिल्कुल भी, मेरे काम का नहीं है वो, ठीक है। बाकी अगर किसी को अपना एक्स्ट्रा ज्ञान लेना है तो वो पढ़ सकता है, मैं यहाँ पर दे दूँगा आप लोगों को, पर काम का नहीं है तो UPSC में पूछा ही नहीं जाएगा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो उसको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। बाकी मैं इसको कोई देखो, मैं इसको बता सकता हूँ जैसे ये न्यूज़ है, tackle CNG vehicle cost bring it under GST. अब यहाँ पर बोलूँगा जो सीएनजी व्हीकल है उसको जीएसटी के अंदर लाना चाहिए, ठीक है, पेट्रोल और डीजल को भी लाना चाहिए। मैं इनडायरेक्टली हर एक न्यूज़ को बता सकता हूँ कहीं ना कहीं कि UPSC में पूछी जाएगी, बट अगर आप प्रीवियस ईयर एनालिसिस आप करोगे तो इस तरह से क्वेश्चन ही नहीं पूछे जाते हैं। बहुत बार जो दूसरे दूसरे मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, बट बहुत बार बिजनेस न्यूज़ को इस तरह से बताया जाता है कि हाँ UPSC में आएगा ही, और बच्चे इन्फ्लुएंस होंगे ही, क्योंकि जिनको पता नहीं है वो इन्फ्लुएंस है। मैंने इसको ये डायरेक्ट बता सकता हूँ, फिर मैं जीएसटी एक्सप्लेन कर देता आपको, ठीक है, पर ये काम का नहीं है तो इस तरह से आप मत किया करो, राइट। बाकी जिन लोगों ने CSAT का कोर्स नहीं लिया है वो CSAT का कोर्स ले लें, ठीक है। 7505134891 इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, CSAT की जो सीट है वो अवेल कर सकते हैं। थैंक यू, क्योंकि बाद में जो प्राइसेस हैं बढ़ सकते हैं। आज का जो एंड कोड रखते हैं यहाँ पर रखते हैं सिल्क, ठीक है, यहाँ पर चॉकलेट रखी है एक सिल्क, तो वही आज का एंड कोड है।